भारत की मेजबानी में खेला जा रहा वनडे world cup 2023 अब तक बेहद रोमांचक रहा है। टूर्नामेंट अब सेमीफाइनल में एंट्री करने जा रहा है। टूर्नामेंट में 24 मुकाबले होने तक काफ़ी हद तक तस्वीर साफ हो गई है, मगर आने वाले छः दिन यानी 31 अक्टूबर तक सेमीफाइनल की तस्वीर लगभग पूरी तरह से साफ हो जाएगी। 31 अक्टूबर को इस world cup का इकतीसवां मैच खेला जाएगा। इसी बीच यानी 29 अक्टूबर को भारत और इंग्लैंड के बीच मुकाबला भी खेला जाएगा। यह मैच जीतने के साथ ही भारतीय टीम सेमीफाइनल के लिए अपनी जगह लगभग पक्की कर लेगी। मगर सबसे ज़्यादा बुरी खबर पाकिस्तान की टीम के लिए है। उसे 27 अक्टूबर को साउथ अफ्रीका के खिलाफ मैच खेलना है। इसमें पाकिस्तान की जीत की उम्मीद बेहद कम लग रही है। यदि बाबर आजम की कप्तानी वाली पाकिस्तान टीम यह मैच हारती है तो उसकी घर वापसी लगभग तय है। इसके अलावा श्रीलंका, अफगानिस्तान, नीदरलैंड और बांग्लादेश का भी सेमीफाइनल की रेस से बाहर होना लगभग तय नजर आ रहा है। नीदरलैंड और बांग्लादेश ने अब तक पाँच में से एक ही मैच जीता है, जबकि अफगानिस्तान ने पाँच में से दो मुकाबले जीते हैं, मगर उसका अगला मैच श्रीलंका से है, जिसमें जीतना बेहद मुश्किल है। इसके बाद उसे ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका से भी भिड़ना होगा। साउथ अफ्रीका के बाद पाकिस्तान को बांग्लादेश से भी 31 अक्टूबर को भिड़ना है। यह भी मैच उसके लिए आसान नहीं होगा। बांग्लादेश भी पाकिस्तान को हराने की काबिलियत रखता है। साथ ही 28 अक्टूबर को ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के बीच भी मैच खेला जाएगा। यह मैच भी काफ़ी निर्णायक साबित होने वाला है। ऐसे में आप समझ सकते हैं कि 31 अक्टूबर तक world cup में काफ़ी रोमांचक मुकाबले होने वाले हैं। ऐसी ही cricket से जुड़ी न्यूज़ देखने के लिए जुड़े रहिए DK News से।